अब फेस्बुक लाइव दे सारे दसकानू मेरे वहलों प्यार पड़ी साथ सिखाएं तो दोस्तों रेगुलर बेसिस देते हैं वक्री वक्री कंट्री वक्री तरहां दे स्टूडेंट वीजा बारे जड़ी जानकारी है तो आनूं फेस्बुक पेज दे रही है सोशल मेडिय वक्री प्लाटफर्म ते रही दिनने रहने है तो आज वी टिड़ा लाइव दा बेसिक रीजन है गाता नुए दसंदा के ऑस्ट्रेलिया एक ओ कंट्री जित्थे आज ती डेट दे विच कोविड तो बाद ट्रैवल जड़ा है गा लास्ट जड़ी कंट्री ने शुरू की बहुत सारे स्टूडेंट्स जेना दे साल साल तो डेट डेट साल तो वीजा गरांट होए है यह से कि अल्टीमेटली ओ ट्रैवल कर सके और ट्रैवल करके ऑस्ट्रेलिया जाके उते फिजिकली युनिवर्सटी दे विच या ऑस्ट्रेलिया पहुंचके जे ऑनलाइन क्लास लग रहे हैं उदे अपड़ाई कर रहे हैं जिदी रेट दे विच जे गाल करा तो वीजा सक्सेस रेट जे तुसी साथा फेस्बुक पेज फॉलो कर देओ यूट्यूब इंस्टाग्राम ते देख देओ ते रेगुलर अपडेट्स और रेगुलर वीजा शैत्वान ओदे अश्चीया मारा उस्ट्रेलियन इंुमिग्रेशं और तो अपरोवडी इंबिरेशार स्ट्रेल्य की इधा है जिए जोगे सबाइज करना चाहिए दोब्ल जोएधर अस्ट्रेलियोल यहाज तक फॉल टी तक बी अट्रीशाब करूट की एंग्वानुम्डाया इंगर विज चाहे हो सुमित है या बन फ्रीद है ऐस्ट्रेलिया आफिस तो मैक्सिमम जड़े स्टूडेंट्स ता जड़ा सानू फीडबैक मिलदा है के बाजी वदिया काम होया तो आडेकोलो वीजा लगवाया वीजा लगवाया के चलंदरो अंबर सर चंडी गड़तों असी जद तो वीजा ग्राइट हो जन्दा ओस कंट्री पहुंच जन्दा चाहे ऑस्ट्रेलिया चाहे कैनड़ा उत्फे जाके जरी या प्राब्लम्ज या उत्थे जाके जरी हैं सिच्वेशन नल डील करना पहिंदा है चाहे हो उनिवर्स्टीदा शेडीओल है चाहे उ पढ़ाईद जड़ी हां टाइमिंग्स ने, पार्ट टाइंग जॉब्स है, अकॉमोडेशन है, ओधे विच कदी भी स्टूडेंट नो सपोर्ट नहीं मिली, बट ओम ग्लोबल मेलबन ने ओम ग्लोबल ऑस्ट्रेलिया उफिस ने हमेशा एक कोशिश कीती है, कि जड़ा स्टूडेंट इंडिया तो गया है, इंडिया तो जड़ा स्टूडेंट ता साथ एकलो वीजा ग्रांट हूंदा, उन्हों नालो नालो कॉंटाक्ट इंफर्मेशन देटती जान दिया कि ते न्हों कोई प्राबलम होए, So our relation with the student starts with the visa जिते बाकी consultants दा मैं कमा के वीजे बिनाल रिष्टा खतम हो जन्दा के यार वीजा लग गया गल मुगी पहे आगे या कमिशन आगी कॉलेज यूनिवरस्टी तो उस तो बाद student जाने student दा काम जाने We start a new relation with the student at that time उस student नो अस्टेलिया जाके उधिया हर तरह दिया दुख तकलीफा या concerns या situations दे वेचे कितना handle करना है या किस तरह करना है College University चेंज करना जड़ा काम है ओ किस तरीके देनाल करना है अगे जाके अपनी temporary resident कितना पानी है अपना work permit किस तरीके देनाल apply करना है पर्मनेट residency किस तरीके देनाल फाइल करनी है अपने spouse नो बलाना है parents नो बलाना है graduation ceremony थे किसे नो अबने रिश्तेदार नो बलाना है तो उस आरिया चीजा ली we start a new relation we start a new journey with that student with the Melbourne office चंगी चीज एह है कि Sumit Melbourne office तो he is going to be in India इंडिया दे विच for the next 10-12 days तुसी सुमित नो आप मिल साख दे हो personally मिलके किसे वी तरीके दी कोई वी question या concerns है तुसी साडे को लो visa लगवाया नहीं लगवाया पहला ता ओदे ते आ जाने है कि जे तो आड़ा बच्चा या तुसी आप Australia हो तो अनू उत्थे किसे तरीके दी problem है या तुसी मिलना चाने हो सुमित नो in regards के यार उत्थे student नो या तो अड़े पेज हो चाहे तुसी किसे वी consultant तो अपने बच्चे नो बार पेज है जे उनू उत्थे किसे तरा दी कोई वी problem है या किसे वी तरीके दी कोई वी service चाही दी है तुसी सुमित नो directly मिल साग दे हो चार दिना दा seminar जड़ा हैगा वो आपा वकरे वकरे offices द नो मही नो ओं गलोबल दे अंबरसर ओफिस दे विच रंजीत अविने दे विच जाके तुसी सुमित नो मिल साग दे हो उस तबाद 10 मही नो जलंदर ओफिस होटल रेजिडेंसी दे सामने उत्थे सुमित विल बी अवेलिबल ऑन 10 अप में 11 मही नो ओं गलोबल सेक्टर सता चंडीगट दे ओफिस दे विच ही विल बी अवेलिबल तो टेक कियर अफ आल यूर कोश्चेंज और आंसर अल यूर क्वेरी इस तो बाद 12 तरीक नो जीत रोड दे बठिंडा दे विच जाके तुसी उनो मिल सागे तो इचार डेट्स ता ओने जडियां फिक्स चार डेट बडेट्स चार वखरे शहरा डे विच चार वखरे वखरे ओफिसे दे वेच रखी है एं तो अपार्ट फ्रॉम के अस्ट्रेलिया दे विच ट्यलेट्स ने उना दे पेरेंट्स नो जे कोई कोई क्वेश्चिन ने ओ मिलना चांद है तूसी नवे स्विरं ऑस्ट्रेलिया अब भी नहीं पता क्यों जी ती पताे पिए ती बाओ सदे आ धेगा मैं पिछले हफ्ते दाज दिन दी गई ता भाल कारा मेरे को लोगी बावजूद भी वीजा जड़ा और फ्यूज हो गया किते ना किते शायद जीटी दे विच प्राब्लम सी फंड्स शो करन दे विच प्राब्लम सी या सही तरीके देनाल फाइल दी प्रेजेंटेशन जड़ी है गया ओम बैसी नो या हाई कमिशन नो नहीं हुई आपनी गाल करा थे आवर टीम हाज बीन एफिशेंट इनफ कि आसी बहुत सारी या वक्रियां वक्रियां लेवल वान लेवल तू युनिवर्सटी दे विच वी जड़े स्टूडेंट्स दे वीजे है गया और रेगुलर बेसिस दे अप्लाई कीते है काल दी वीजे गाल करा दो तिन मेडिकल रिक्वेस्ट जड़ियां है सानु रिसीव हुई है स्टूडेंट्स दियां या इंशूरेंस ओएसेची दी कही वरी डेट अग्गे पिछे कार के हाई कमिशन मांग दिया तो इस आस गुड़ वीजा जदो मेडिकल मांग लिया या जदो ओएसेची मांग किसे भी शेयर दे विच अपनी फैमिली दे कोल अपने फ्रेंट्स दे कोल कितन लागदा क्यार इस पटिकुलर प्रोवेंस दे विच मैं एडमीशन कराना चाना बट मेरी अडमीशन नहीं होड़ी या आज जी दो दो तिन तिन चार चार मीन नहीं होगे ऑफ़ लेट का रह प्रेक्ट नहीं हो ते फाइल जेड़ी है ओ अन होल्ड रह जन दिया ओ गोल गोल सर्कल दे वेच जेड़ी फाइल है गी है ओ को मदी रह जन दिया बड़ी खुशी हुं दी है क्योंकि मैं अपना करियर आज तो पंदरा साल पहला सिरुफ अस्ट्रेलिया तो फी स्टार्ट किता है नायगे तो फुर्स्ट कंट्री या पहला वीजा तो अस्ट्रेलिया दा स्टूर्ट वीजा से ग़ा अंड़ ग्लोबल लुंक अस मध्सिंट शीद से avoided दो रहाएं वास्ट्रेलिया और शीजा है उट ज कहित्ट अ स्टूड पिर गोलश्ट्रेलिया ओ घart रिर न Emm लेवल किसे कंट्री दा या यूनिवर्स्टी दा चेंज होया या किसे यूनिवर्स्टी कालेज नू या डी ग्रेड कीता गया है अब ऐसी वहलो कि यार नहीं यह जड़ा फ्रोसेस थीक नहीं है बट सारे कॉलिज्ज़ ने जड़े थोख्दे साव ना संतल इंडिा विच कम करने लागे। हमेलमम पैटरन फट दी हैं रहे मिच की यहां拜 है. एक कोई कॉलेज नहीं आगी है और किसे दे पांच बैंड है के दे छे है के दे साथे छे है के दो साल दा गया है के दा छे साल दा गया है साल गया है साथे दे आ गया है साल गया है तो सान पुलोम एड़ हैी विली टे नहीं सेप्वाद डांट दा ओव्रबिय अगया कर रहे तो इद्दा दे केसिस दे विच उना कॉलेजिस दे जड़े वीजास है गया तड़ा तड़ा तड़ तिकता वांग रिफ्यूज होने शुरू हो जांदे है वेट दे विच लोग की अपलाई करी जांदे है वीजा फटा फट कोई भी आया चुक्के उनू किसे भी डि तो आनू ने रफ्यूजहा डैटर मिलनी ही है विच हिस वरी जैंररल रीफ्यूजाल रेटर हर बच ली समीं चीज उनाने लिखके तो आनू रफ्यूजह डैटर दे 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 है कीज़ां बैसी बलनी देखिया जांदियाए केड़े-डबी नारे मेंट सब्सक्रेश्चति इस ट्रावलिंग दिस वीक चो पर सुच ओध युल भी कमिंग तो इंडिया उस तो बाद रेगुलर बेसिस ते ही विल बी इन वन ओफिस और दी अधर सो तुसी कॉल सेंटर दे नंबर ते 9216192167 ते कॉल करके अपनी अपॉइंटमेंट ले साग दे हो कि सेमिनार वाले दिन तुसी ओनु किसे ओफिस दे विच मिलना चानने हो या सेमिनर वाले दिन तो अनलग दा कि मैं उस शेयर दे विच नहीं अविलिबल है गाया किसे कम करके आज विजिट नहीं कर सकदा तो यू कन सेड्यूल यूर अपॉइंटमेंट वाले दिन तुसी ओफिस दे विच रखके जाओगा कोशिश करांगे कि तो अनू तो अड़ी हर चीज दा जेडी जान कह रही है सई तरीके ना देती जाए सब तो बड़ी प्राब्लम की उन्दिया के कंसल्टेंट ना नहीं कर दा तुसी दस साल दा गैप लेके चल जो तुसी छे बैंड लेके चल जो चार बैंड लेके चल जो बहुत सारी एड़टिसमेंट्स मैं भी देख दा फेस्बुक ते सोशल मीडिया ते रेगलोर बेसिस एड़ट गी है दास साल दा गैप लाबंदा अपलाई कर दो चार बैंड अपलाई कर दो विदाओ टायल्स अपलाई कर दो पाही समझता लो कि दा जदो वी लकीर तो हट के कोई चीज वेची जांदी है उदा सिदा सिदा मतलब ज़ा के तो अड़ी एक्स्प्लोइटेशन होएगी और जो तो तो डी एक्स्पोइटेशन होएगी वीजा तो अडा रफ्यूज होना पैसे तो अडे खराब होने हैं once again I am telling you the dates के 9 तरीक नो अमरिच सर 10 तरीक नो जलंदर 11 तरीक नो चंडीगड ते 12 तरीक नो बठिंडा दे आफिसे दे विच तुसी सुमित नो मिल साख दे हो along with सुमित you will have all the team of home global from different offices ओना नो जाके मिल साख दे हो ताकि जो अगे तो अडा प्रोसेस है जुलाइ इंटेक लई या सप्टेंबर लई अक्टूबर लई जे तुसी apply करना चानने हो you have good time के आज भी जुलाइ ले हो उन तो प्रोसेस शुरू करोगे तो जेड़ा एक तो दो मीन दा प्रोसेस से तो अड़ा जी टी ओफर लेटर और सी ओई आन तक दा 4020 विजार रेफ्यूस होंदे है क्योंकि फंड़्स अना थे आप देनी होंदे फंड्स कितो ना कितो कि से फानाइंसर नो किसे नो पैसे डे कराये होंदे और जदो फंड्स दी आंबैसिवल लोब विरिफिकेशन होंदी है ओधो और फंड्स जली निकल दे है और ना फंड दे विच सही तरीके दे नालो इंक्वाइरी नहीं निकल दी फिर तिन साल दा बैन तो अड़ा लग दा तरीक दे प्रोसेसिंग फीस लेले पैसे लेले पैसे लेएं तो बाद अगे कुछ भी प्रोसेस नहीं हो रहा है जो अमबर सर नौ तरीक नू जिलंदर दास तरीक नू ग्यारा तरीक नू चंडिगर ते बारा तरीक नू बठिंडा कुछ भी जानकारी होर लेना चाहने हो अधे रिलेटेड कॉल सेंटर नंबर ते 92161 ते 92167 ते कॉल कर साग दे हो फेस्बुक ते मैसेज रही है अपना नं बना के जाओ सो देट त्वा नू उनना का टाइम मिले जेदेनाल तुसी अपने क्वेश्चन्स और कंसर्न काट चाग देओ कुछ क्वेश्चन्स ने जड़े चैट दे विच मिनू आया हो ने कि सर में कम्प्लीट 2019 दे विच किती है दो साल दा गैप है उस्टेलिया दा व जड़े विच तुसी मास्टर्स किती है या उस तो पहला बीए किती है उदे केड़े केड़े सब्जेक्ट्स ने शुबम ओ बहुत ज्यादा इंपॉर्टन है तुसी जड़े भी शेहर हो इना डेट्स दे अपने डॉक्यमेंट लेके ऑफिस विजिट करो यू विल गेट के better idea कि किस तरह एक masters बाला बच्चा अग्या होधी, बाद, तो बाद graduation, master's तो बाद you are going at a parallel level which is another master's. So you have to justify yourself in a very clear cut and understandable way. जे देना लो universities या colleges तो आपकाल सुनन के क्यों एनू admission दिये. And apart from that admission the second step is visa also. So visa देविच भी जडी embassy है वी ये देख दिया के अर master's करन तो बाद दोबारा master's क्यों करन चल लेया, उदा की benefit होगा. एदे विच ही Australia's statement of purpose जेनू के नहीं हो बहुत ज़ादा importance और बहुत ज़ादा मत्तवराख दी है के you explain everything to the visa officer. Statement of purpose एक तरह दी तो आडी जीवनी लिखी जान दी है किस दिन तो लेके आज तक जदो तो आडी education 10th तो लेके हूं तक तुसी की कीता हूं केड़ा course लेकेड़ी university लेकी future plans ने जो दो इस सारा कुछ तुसी efficiently explain कर दे हो विजा officer नो then only the visas are granted so cutting it short I think it is better के तुसी आपनी शारी queries लेके offices visit करो Sumit नो मिलो या बाकी हूर counselors नो branch managers नो मिलो they will explain you each and everything क्योंकि हर case वख रहा है हर profile वख रहा है तो आडेकेड़े subject जो किने number ने केड़ा subject कीता हूया IELTS किना score है इंडिविजली इक बैंड जो केड़े केड़े बैंड दे विच केड़े केड़े module दे विच किना score है ओ दे उत्ते डिपेंड करता है कि तो आड़ प्रफाइल किस तरीके नल होगा यह ओ वीजा नहीं हैगा जे दिनाल सारे नो एक को रसे दिनाल बन देता जाए इदे चार बंदेले वकरा वकरा रसा बनेया है तो यह आप टू अडेंटिफाई के मैं केड़े पासे केड़ी इनिवर्स्टी और केड़े कोस्ते विच जाना है तो थैंक यू सो मच जी आइट इस क्लियर एनफ के जे तुसी अपने प्रोफाईल बारे इंडिविजल जानकरी लैनी है ते नौ तो लेके दस ग्यारा बारा तरीक तक वक्रे वक्रे आफिसेज विजिट करके अपने प्रोफाईल बारे या अपने वीज़े बारे जानकरी लैसा दे शुक्रिया जी बहुत बहुत तनवात